उदारवाद अपना चेप्टर उदारवाद चेप्टर पकर चुक्के और डिटील देविच और हून असी उदारवाद दे कोस्टिन आंसर कर रहे हैं सारे ने इस कोस्टिन नो लिखना है और उस तो बाद इसनो रिवाइज तरी रिवाइज करना है पहला कुश्चन है लिबरलिजम शब्ल दी उथ पत्ती। लिबरलिजम शब्ल दी उथ पत्ती। लेटिन पाशादे किस शब्ल तो हुई है। from which word of latin language liberalism word has been taken? लेटिन पाशादे के शब्द तो होई है नो बुक ये राइट, I am doing it from another book बुक ये तो टेकोल है आल्डेटी मैं दूसरे बुक चो करा रहे हैं और ए वाला पार्ट मैं पहले करवा चुका थान। इसलिए मैं दूसरे बुक चो इसलिए ले रहे हैं कि ताकि तोनों confusion ना होवे क्योंकि examiner के तो भी exam पा सकता है उत्तर है लिखो लेटिन पाशादे शब्द लिब्रलिस्तों लिब्रलिस्तों जिस दावर्थ सुन्दा है सोतंतर वेक्ति लेटिन पाशादे शब्द लिब्रलिस्तों जिस दावर्थ सुन्दा है सोतंतर वेक्ति हो गया यह प्रेशन अगला प्रेशन है उदारवाद दी एक परिभाशा लिखो जो उदारवाद दी सरफ एक परिभाशा पुछीर तुसी एक परिभाशा देना है ज्यादा लिखने लोड नहीं है क्योंकि एक नंबर दा प्रेशन होएगा है उत्ता लिखो सार्टोरी अनुसार सार्टोरी अनुसार कॉमा कॉमा शुरू सधारन शब्दा विच उदारवाद व्यक्तिगत स्वतंतर्था नियायक सुरख्या व्यक्तिगत स्वतंतर्था नियायक सुरख्या अते सविधान के राज दा सिध्धान्त अते वहवार है डंडी, close सविधानक राज दा सिध्धान्त अते वहवार है डंडी, close इस देविट विक्तिकर सुनता डिगल किती गई है नियाइक सुरख्य डिगल किती है ते सविधान दे राज डिगल किती गई है यानके कनून दराज होएगा, कनून दोपर कोई नहीं, एस आर्टोरी दा डेफिनेशन है, अगला प्रिशन लिखो, उदारवाद दे कोई दो व्याख्या कारा देना दस्तो, व्याख्या चार आयर इतने शब्द व्याख्या कार आया यह यह उत्लम हुं यह रहा है, उत्तर लिखो जाउन लाग से रूसो, दो हो गए, जाउन लाग, नमबर एक जाउन लाग, नमबर दो रूसो, जाउन लाग ते नमबर दो रूसो, र-O-U-S-E-A-U-E, रूसो. अगला प्रिशन है, उदार वादा जनमदाता किसनू मन्या जानता है, उदार वादा जनमदाता किसनू मन्या जानता है, उत्तर है, जाउन लाग नू, जाउन लाग. अगला प्रशन है जान लॉक ने उदारवादी विचार किस गरंथ विच पेश कीती जान लॉक ने उदारवादी विचार किस गरंथ विच पेश कीती उत्तर है साशन उत्ते दो निभंद पंजाबिट लिखलो साशन उत्ते दो निभंद और इंग्लिश चलिकоров Two Treaties on Civil Two Treaties on Civil Government अगला प्रिशन है जान लाग मनुख्खा दे केड़े अधिकार नू खुद्रती मनदा है जान लाग नंबर एक जीवंदा अधिकार लेखो नंबर एक जीवंदा अधिकार उत्तर दे विछ लिख लो जीवन दा अधिकार नमबर दो संपत्ती दा अधिकार नमबर तेन स्तोतंतर्ता दा अधिकार जीवन दा अधिकार संपत्ती दा अधिकार अते स्तोतंतर्ता दा अधिकार क्लियर हो गया बटा अगले प्रेशन दे चल देया रूसो किस दा समर्थक सी रूसो किस्दा समर्थक सी उत्तर है लोग परबुसत्ता उत्तर की है लोग परबुसत्ता पापुलर डेमोक्रेसी या पापुलर विल भी कह जानता हुने पापुलर विल या इसन जनरल विल भी कह जानता की बली पॉपुलर डेमोक्रेसी या पॉपुलर सॉवरेंटी लोग पर मुसत्ता नो बेसिकली पॉपुलर सॉवरेंटी कमांगे या पीपल सॉवरेंटी भी कह सकते हैं अगला प्रेशन है मॉन्टेस्क्यों ने की सिधान्त पेश किता मॉन्टेस्क्यो Montescu Montescu ने की सिधान्त पेश किता Montescu ने की सिधान्त पेश किता उत्तर है शक्ति दे वंड दा सिधान्त शक्ति दा वंड किसे सरकार दे विच्छ शक्ति दा केंदरी करनी होना चाहिदा उस दा भी केंदरी करना हो चाहिदा है legislative power किते होर होवे executive power किते हो रहोए judicial power किते हो रहोए ये शक्ति दी बंड हुन दिया पर ये तिन्ने शक्ति एक बंदे को होए तो शक्तियां दी centralizedization कहा दने तो वो बंदा dictator भी बन सकता है राइट अगे चलो Bentham ने किड़ी विचार तारा पेश किती Bentham Punjabi चे इन्नों केंदे उपयोगिता वाद दी विचार तारा केड़ी विचार तारा पेश किती इन्नों कहांगे उपयोगिता वाद दी और इंगलिस चे कहांगे utilitarianism दी utilitarianism U-T-I-U-T-L-I-E utilitarianism T-A-R-I-N-I-S-M utilitarianism उपयोगिता वाद दी विचार तारा पेश किती Bentham ने अगला प्रिशन है Adam Smith ने किड़ा सिधांद पेश किता Adam Smith ने किड़ा सिधांद पेश किता उत्तर है आर्थिक खेतर विच मुक्त रहन दियो दा सिधांद पेश किता आर्थिक खेतर विच मुक्त रहन दियो less is fair दा less is fair L-A-I-S-A-Z-E less is fair F-A-I-R एक परी चेक कर लिए less is the spelling गल्द हो सकता less is fair दा सिधांद पेश किता अगे है अगला प्रेशन है उदारवाद दो मुख रूप लिखो मैं तनू तन मुख रूप करवाए उदारवाद दे उदारवाद दे दो मुख रूप लिखो मैं तनू पर तन मुख रूप करवाए उदारवाद दे और नियो नियो लिब्रलिजम इसनू करने प्रंप्रावादी उदारवाद यानि ट्रडिशनल लिब्रलिजम कंटेंप्रेरी लिब्रलिजम और पंजाबी चे नू कमांगे प्रंपरावादी उदारवाद, समकाली उदारवाद तीसरा है नव उदारवाद तीसरा है नव उदारवाद तीसरा है नव उदारवाद अगला प्रोशन है प्रंपरावादी उदारवाद दे दो समर्थका दे नादसो उत्तर लिखो John Locke ते Adam Smith John Locke ते Adam Smith अगला प्रशन है प्रम्प्रावादी उदारवाधतों की पाव है प्रम्प्रावाधी उदारवाधतों की पाव है उत्तर लिखो प्रम्प्रावादी उदारवाधतों की पाव है प्रम्प्रावाधी उदारवाधतों की पाव है राज दे खेतर नू सीमित किते जान दे है प्रम्प्रावाधी उदारवाध व्यक्ति नू ज्यादा अधिकार देना चोंदा है वादू सतंतरता देना चोंदा है और राज दे अधिकार खेतर नू ये सीमित करना चोंदा है प्रंपरावादि अधारवाद व्यक्ति दे अधिकार खेतर नू वदोना चोंदा है एदना मिलिख सकते तुसी और राय देश अधिकार खेतर नों सीमित करना चौनदा है हाँ सीमित करन दे हक विचा है यह भी कर सकते कह सकते अगला प्रेशन लिखो 18 अते 19 सदी विच 18 अते 19 सदी दे विच उदारवाद दा सुरूप किस तरह दासी नेगेटिव सी निखेदात्मक टर्डीशनल सी टर्डीशनल उदारवादी जड़ा सी है ओ सी यानिके प्रमप्रावा उदारवादी सी और ए निखेदात्मक सी नेगेटिव सी लिख लोगो निखेदात्मक या नेगेटिव या फिर प्रमप्रावादी नेगेटिव भी लिख सकते हूं अगला प्रेशन है प्रमपरावादी उदारवाद नू निखेद आत्मख उदारवाद क्यों किया जानता है देखो प्रेशन लिंक कर देने लिंग न तांके तौडी क्लारिटी भी बेटर हो गहां परंपरावादी उदारवाद नू निखेदात्मक उदारवाद क्यों क्या जन्त है? परंपरावादी उदारवाद नू निखेदात्मक उदारवाद क्यों क्या जन्त है? लिखो उत्तर क्योंके ये राज नू एक बनावटी संस्था मनगा है because it thinks that state is a man-made organization and it accepts state as a necessary evil it accepts state as a necessary evil राज नो एक जरूरी बुराइदे रूप विच सविकार करता है इसले ही इसनो निखेद आत्मक उधारवाद क्या जन्द है बुराइदे रूप विच सविकार करता है अगला प्रशन है समकालीन जा अधुनिक उधारवाद दे विकास लई कोई एक कारण लिखो उत्तर है राज नीतिक लोक तंतर दा परसार या लोक तंतर दा परसार लोक तंतर दा परसार लोक तंतरदा परसाद अगला प्रेशन लिखो समकालीन जा अधुनिक उधारवादतों की पाव है जा अधुनिक उधारवादतों की पाव है लिखो समकालीन उधारवाद राजनू एक समाजिक अते नयतिक संस्था मन्दा है राजनू एक समाजिक अते नयतिक संस्था मन्दा है contemporary liberalism thinks that state is a social and moral institution state is a social and a moral institution समकाली नुदारवाद राज नुए एक समाजिक अते नैतिक संस्था मन्दा है अते उसनु लोकां देख कल्यान लई अते उसनु लोकां देख कल्यान लई वद तो वद कारज सोपना चूंदा है and contemporary liberalism thinks that state is a social and moral institution and wants to give more and more welfare work of the people लोकां देख कल्यान दे लई वद तो वद कम सोपना चूंदा है next question है समकालीन उदारवाद दे दो समर्थकां दे ना दस्थो उत्तर लिखो number 1 mac iver number 2 hob house mac iver mac iver या mac iver भी कह सकते हो mac iver कठे लिखना मगर mac iver number 2 hob house hob house hob house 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 बटा house कर hob house hob house कठना अगला प्रेशन है उदारवादी विचारता राधी कोई एक कमी लिखो उदारवादी विचारता राधी कोई एक कमी लिखो उत्तर राज एक बनोटी संस्था नहीं बलके एक कुद्रती संस्था है राज एक बनोटी संस्था नहीं बलके एक कुद्रती संस्था है राज दा हॉली हॉली विकास होया है राइट हुन कर दें थोड़ी जे फिली इंदी ब्लैंक साले कोश्चन कर लेए खाली थामा पर हो या खाली इस्थान पर हो उदारवाद अंग्रेजी पाशादे शब्द डैस दा पंजाबी अनुवाद है डैस दे विच की आओगा फिर डैस दे विच की आओगा लिब्रलिजम उदारवाद अंग्रेजी पाशादे शब्द डैस दा डैस मतलब खाली थां खाली थां दा पंजाबी अनुवाद है यानि के लिब्रलिजम दा लिब्रलिजम लिबरलिजम लिब्रला लिब्रलिजम ल-i-b-e-r-a-l-i-s-m लिब्रलिजम जाब पंजाबी चे भी तुस्षी लिब्रलिजम लिख सकते अगला प्रेशन है उदारवाद दा जनम लेटिन पाशादे शब्द खाली थां तो होया है खाली थां यानिके डैश तो होया है लिब्रलिजम तो होया है तीसरा question लिखो, dash यानि कि खाली था, नू उदारवादा जनम दाता किया जानदा है, और अपनों पता है कि John Locke नू उदारवादा जनम दाता किया जानदा है, father of liberalism, फिर कौन हो जाएगा, John Locke, John Locke नू उदारवादा जनम दाता किया जानदा है, अगला चोथा प्रेशन लिखो डैश कुद्रति अधिकार दे सिध्धांदा समर्थक सी उन्ता नों पता है कि कुद्रति अधिकार दे समर्थर के ने किता जान लॉक ने किता और उना नहीं लिब्रलिजम दी विचारता रहा तो इते भी जान लोक का जाएगा जॉन लॉग पुद्रती अधिकारा दे सिधान्द दा समर्थक्सी पज्मा परिशन लिखो मुंटेस्क्यू ने मुंटेस्क्यू ने व्यक्ति दी सुतंतता लई डैश दा सिधान्द पेश कीता यानि खाली था डैश मतलब खाली था मुंटेस्क्यू ने मुंटेस्क्यू ने व्यक्ति दी सुतंतता लई डैश दा सिधान्द पेश कीता डैश दा सिधान्द मतलब सेपरेशन अफ पावर यानि के शक्तियां दी वंड़ दा सिधान्द पेश कीता शक्तियां दी वंड़ दा सिधान पेश किता है अगला प्रेशन है डैश दा स्पिरिट आफ ला पुस्तक दा लेखक है स्पिरिट आफ ला पुस्तक दा लेखक है नहीं का पुस्तक दा लेखक है ला पुस्तक दा लाव दो लाव इपुस्तक दा लेखक है Montescue M-O-N-T-E-S-Q-U-E Montescue अगला प्रशन है डैस साशन उत्ते दो निबंद दा लेकक सी साशन उत्ते दो निबंद मैं हुने लिखवाया से कर सत्मा है डैस साशन उत्ते दो निबंद दा लेकक सी साशन उत्ते दो निबंद दा लेकक कौन है जॉन लॉक अठमा प्रशन है रूसो डैस दे सिधान दा समर्थक सी जेनरल विल सधारन इच्छा रूसो जेनरल विल दे सिधान दा समर्थक सी जेनरल विल निके सधारन इच्छा रूसो जनरल विल दे सिधान दा समर्थक्सी जनरल विल नौमा प्रशन है बेंथम डैश है ने उपयोगिता दी विचारता रा पेश किती बेंथम ने पेश किती सिगी है बेंथम ने उपयोगिता दे उपयोगिता दे सिधान दी विचारता रा पेश किती सिगी अगला क्वेशन है जेश मिल जेश मिल डैश उदारवार्दा मुक्स समर्थक मन्या जान्दा है जेश मिल डैश उदारवाद्दा मुक्स समर्थक मन्या जान्दा है सकारात्मक उदारवाद्दा नेगेटिव नी पॉजटिव लिब्रिलिस्म सकारात्मक कंटेंपरी आ जुगा मुक्स समर्थक मन्या जान्दा है अगला प्रेशन है सुतंतरता एक अजेहा केंद्री बिंदू है जिस द्वाले समुच्ची उदारवादी विचारता राकुमदी है विचारता राकुमदी है समुच्ची डैस विचारता राकुमदी है ते सुतंतरता दे पिछे सारी उदारवादी विचारता राकुमदी है न उदारवाद होए, या Contemporary उदारवाद होए, या पेर Traditional उदारवाद होए उत्ते स्वतंतरता एक common पहलू है ही है समुची डैस विचारता रखो मदी है समुची उदारवादी विचारता रखो मदी है अगला प्रशन है उदारवाद मनुखदी डैश विच विश्वाश रख देहन उदारवाद मनुखदी तरकशीलता विच विश्वाश रख देहन तीरमा प्रेशन लिखो उदारवादी डैश सरकार्दा समर्थन कर देहन सविधानिक सरकार्दा समर्थन कर देहन उदारवादी केड़े सरकार्दी समर्थन कर देहन सविधानिक सरकार्दा समर्थन कर देहन अगला प्रेशन है प्रमप्रावादी उदारवाद राज नू एक जरूरी डैस समझ दे हन जरूरी बुराई परंप्रावादी उदारवाद राज नू एक जरूरी डैस समझ दे हन राज नू एक जरूरी बुराई समझ दे हन जरूरी बुराई समझ दे हन अगला प्रशन है परंप्रावादी अनुसार राज एक बनावटी संस्था है प्रमप्रावादी उदारवाद अनुसार राज एक डैश संस्था है राज एक बनावटी संस्था है अगला प्रशन है प्रमप्रावादी उदारवाद अनुसार अगला प्रशन प्रम्प्रावादी उदारवाद अनुसार राज एक साधन है अते व्यक्ति उदेश है व्यक्ति डैश है व्यक्ति डैश मतलब व्यक्ति उदेश है यानि के व्यक्ति दे हितादी पूर्ति राजदा उदेश है प्रम्प्रावादी उदारवाद अनुसार राज एक साधन है ते व्यक्ति की है उदेश है चार प्रशन हो रहे गे फिलिंदे ब्लैंक्स दी करी लने अग्गे लिखो समकालिन उदारवाद समकालिन उदारवाद समाज दे डैश नू समाज दे डैश सरूपनू सविकार करदा है समकालिन उदारवाद समाज दे डैश सरूपनू सविकार करदा है समाज दे बहुलवादी सरूपनू उथ डैश दे विच आज़ेगा बहुलवादी सरूपनू सविकार करदा है समाज दे बहुलवादी सुरूप नू सविकार करदा है अगला प्रशन है समकाली उदारवादी अनुसार सुतंतरतावाँ सुतंतरतावाँ डैस नहीं हन सुतंतरता जड़ी है अस्रीमित नहीं है सुतंतरता की है अस्रीमित नहीं है अगला प्रशन है अधुनिक उदारवाद राजनु डैस संस्था मन दे हन समाजी कते नैतिक संस्था मन दे हन अधुनिक उदारवाद राजनु डैस संस्था मन दे हन राजनु समाजी कते नैतिक संस्था मन दे हन लास्ट प्रिशन है, नास्ट प्रिशन है, अधुनिक उदारवादिया अनुसार, राजनू आर्थिक खेतर वीच दखल देना चाहिदा है, राज में किस खेतर वीच दखल देना चाहिदा है आर्थिक खेतर वीच डैस देना चाहिदा है दखल देना चाहिदा है ठीक है चलो मिल दें फिर कल